हाल ही में हुए लोकसभा चुनावों में उत्तर प्रदेश से जो नतीजे आए वो बीजेपी के लिए सबसे बड़ा झटका है। हार के बाद जब बीजेपी ने अपनी आंतरिक समीक्षा की तो हार का सबसे बड़ा कारण पेपर लीक निकल कर आया। दरअसल फरवरी में उत्तर प्रदेश में एक ऐसा ही बड़ा पेपर लीक हुआ जब यूपी पुलिस कांस्टेबल परीक्षा का प्रश्न पत्र सोशल मीडिया पर वायरल हो गया। दरअसल इस परीक्षा के रद्द होने से अड़तालीस लाख उम्मीदवारों की उम्मीदें टूट गई। कुल साठ हजार दो सौ चौवालीस कांस्टेबल पदों की भर्ती के लिए परीक्षा होनी थी। उत्तर प्रदेश के पचहत्तर जिलों में से छिहत्तर में, माफ कीजिए सड़सठ में पुलिस परीक्षा चल रही है। इस अभी परीक्षाओं के मद्देनजर R S S की तरफ से परीक्षार्थियों की मदद भी की जा रही है। उन्हें खाने पीने के सामान से लेकर रहने तक की उनकी व्यवस्था की गई है। छात्रों की मदद के लिए संघ ने रेलवे और बस स्टेशनों के बाहर हेल्प डेस्क भी स्थापित किए हैं। तो उत्तर प्रदेश में इस वक्त यूपी पुलिस में कांस्टेबल पद की भर्ती को लेकर परीक्षा जारी है। आज अंतिम दिन है परीक्षा का और राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की तरफ से जो तमाम परीक्षार्थी अलग-अलग जिलों से पहुंच रहे हैं उनके लिए सुविधाओं को मुहैया कराया जा रहा है। उनके रहने की, खाने पीने की व्यवस्था जो है वो कराई जा रही है। इससे पहले फरवरी में जब ये परीक्षा हुई थी तो इसका क्वेश्चन पेपर लीक हो गया था, जिसके बाद भारी बवाल मचता हुआ नजर आया था। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आदेश दिया था कि जल्द से जल्द आरोपियों को जो गिरफ्तार किया जाए और उसके बाद परीक्षा जो कराई जाए। और इस बार ये परीक्षा जो है वो पांच दिन हुई और आज इस परीक्षा का अंतिम दिन है। कड़ी सुरक्षा के बीच ये परीक्षा जो है वो इस वक्त करवाई जा रही है। तो बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, जहां आज अंतिम दिन है यूपी में सिपाही भर्ती परीक्षा का और अभ्यर्थी उत्तर प्रदेश के अलग-अलग जिलों से अपने सेंटर्स पर पहुंच रहे हैं। ऐसे में उन तक किसी भी प्रकार की दिक्कत जो है वो ना पहुंचे, इसके लिए अलग-अलग संस्थाओं की तरफ से जो है छात्रों की मदद के लिए पहल की जा रही है। और इसी कड़ी में राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ ने भी उत्तर प्रदेश के अलग-अलग जिलों में जहां परीक्षा सेंटर्स हैं वहां बस स्टेशंस पर, इसके साथ ही साथ रेलवे स्टेशंस पर हेल्प डेस्क जो है वो लगाए गए हैं और तमाम जो परीक्षार्थी हैं उनकी मदद जो है वो की जा रही है।